नमस्ते। आज हमारे इस विशेष कार्यक्रम में Arun Agarwal साहब हैं। Arun Agarwal साहब मुझे सबसे ज्यादा क्वालिफाइड जो आजकल Hindenburg, adani, देश के एसेट्स, इकोनॉमी, ये सब एक दूसरे से घुल मिल गए हैं, सेबी, माधवी बुच, इन सब में the most qualified people I know is Arun Agarwal साहब। एक तो मैं और अपने दर्शकों को बता दूं, एक पुराना समाजवादी बैकग्राउंड यह है कि जौहर साहब के साथ जब मैं था तो उस समय अरुण भाई बहुत सी चीजें जौहर साहब को, जिसको कहते हैं मसाला देते थे, क्योंकि आ, उस तरह की चीज पढ़ने वाले शायद अरुण भाई देश में बहुत ही कम नेता बचे थे उस समय। अब तो शायद किसी नेता को इसमें इंटरेस्ट ही नहीं है, उसको तो ज्यादा इंटरेस्ट है उसको कितना मिला तो हमें क्या मिल रहा है। अरुण भाई, मैं तो सबसे पहली बात जो आपसे हम मैं और दर्शकों को एक थोड़ा है, एक 310 मिलियन यूएस डॉलर का ऐसा बताया गया है कि adani group के अब ये इतने इतने पैसे इतने अकाउंट्स में फ्रीज हुआ है स्विस बैंक में।
जी।
अब इसको लेके बड़ी अजीब अजीब तरह की खबरें हैं। adani group ने तो कहा कि नहीं साहब इस तरह का कुछ हुआ ही नहीं है, मेरा तो दो ढाई हजार डॉलर फ्रीज हुआ है, कुछ इस तरह की भी बातें आ रही हैं। उधर हिंडनबर्ग कह रहे हैं कि भाई नहीं ये हुआ है। लेकिन इस पे मैं चलूं उससे पहले जरा मुझे एक चीज और अगर आप बता दें मेरे दर्शकों को कि हिंडनबर्ग का का क्या रोल है, वो क्या केवल एक रिसर्च एजेंसी है और उसने बहुत गलत काम किया कि वो एक प्रॉपर इन्वेस्टमेंट के रूप में शेयर मार्केट में काम करता है इंटरनेशनली? और जो मेरी समझ है वो ये आइडेंटिफाई करते हैं कौन चोर कंपनी है, उस, उसको वो पहले आइडेंटिफाई कर लेते हैं, फिर रिसर्च करते हैं, पैसा लगाते हैं, खूब ठीक से रिसर्च करते हैं, तथ्य इकट्ठे करते हैं, और फिर वो as a bear, as a as a मंदड़िया वो स्टॉक मार्केट में उस शेयर को बेच देते हैं और फिर रिपोर्ट पब्लिक करते हैं। इस पे भी जरा पहले आप इससे शुरू करें और फिर हम लोग उस पर फ्रीजिंग वाले पे आएंगे। अरुण भाई साहब।
जी, हिंडनबर्ग के बारे में मैं बताऊं कि जैसे लोग सबको ही कहते हैं अरे ये तो शॉर्ट सेलर है, ये तो बेच के पैसा कमाया इसलिए इसने रिपोर्ट दी। तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि हिंदुस्तान में जैसे ये शॉर्ट सेलर हैं, वैसे बहुत सारे लोग लॉन्ग बायर हैं जो अपनी रिसर्च रिपोर्ट दिखा के पहले शेयर खरीद लेते हैं, उसके बाद उसको मार्केट में रिलीज करते हैं, या वो खरीदे रहते हैं तो पता चला कि मधु केला ने ये शेयर खरीद लिया तो वो बढ़ जाएगा, डॉली सक्सेना ने खरीद लिया तो बढ़ जाएगा। और जो मेजर प्लेयर जैसे समीर अरोड़ा, शंकर शर्मा जो बाहर रहते हैं, इनके ऊपर भी सेबी का केस हुआ हुआ है, झुनझुनवाले पर भी हुआ हुआ है। तो ये जो तेग, जो तेजी खेलने वाले हैं और अपनी रिपोर्ट या अपने को वो करके अपना शेयर 20-25% बढ़ाते हैं तो वो गलत नहीं हो गया। तो उसी का ये काउंटर पार्टी है जो कि ये कहता है कि देखो ये कंपनी घोटाले वाली है, इसका वैल्यूएशन जो नॉर्मल वैल्यूएशन होना चाहिए उससे ये 20 गुना ज्यादा है और मैं बता रहा हूँ कि मैं इसको बेच रहा हूँ, आपको भी समझ में आए तो बेचिए। तो इसमें कोई अगर सेबी जो तेजी खेलने वाली है उन लोगों पर एक्शन नहीं लेते तो आप इन पर आप कैसे ये कह सकते हैं कि शॉर्ट सेलर है? तो हिंडनबर्ग का एक खाली India में उन्होंने एक कंपनी को चुन लिया, अदरवाइज वो ग्लोबली खाली adani नहीं, कितने कितने दो चार कंपनी तो एकदम बैंकरप्ट हो गई इनके कारण, क्योंकि दे आर ऑल्सो, भाई सवाल है कि मुफ्त में क्यों अपना पूरा, जैसे हम लोग हैं कि भाई घर फूक के आप तमाशा देख रहे हैं, वो क्यों करेगा? इतनी मेहनत किया तो क्या उसको सेबी पैसा देगी? क्या विसिल ब्लोअर को कोई अमेरिका में 10% मिलता है, 20% सॉरी एस्ट्राजेनेका के एक हैं, उनको यहाँ पे 400 करोड़ रुपया मिला, जबकि उन्होंने एस्ट्राजेनेका एस्ट्रा शायद हाँ उसमें उन्होंने बताया कि क्या एस्ट्राजेनेका ही था, तो वो तो यहाँ है नहीं।
जी, जी, जी। जी, जी।
आप तो नहीं चाहेंगे कि कोई आदमी को पैसा दें और वो मेहनत करके आपको बताए। तो हिंडनबर्ग एक वो इन्वेस्टमेंट फर्म है जो एकदम ट्रांसपेरेंट है, उस पर अगर एक्शन लेना है सेबी को तो एक अग्रीमेंट है यूएसए और और सेपरेट सिक्योरिटीज वालों को, आप उनको कहिए कि ये देखिए ये वायलेशन में है, इनको आप पकड़िए। तो ये तो ये करते नहीं है, ये तो बदले की भावना से कि आप हमको ये जवाब दीजिए वो जवाब दीजिए। अब आप अगर मधुमक्खी के उसमें हाथ डालेंगे तो वो तो काटेगा ही, तो अगर आपने वो किया तो आपके उसने पूरे जो है वो खोल दिए कि कहाँ से पैसे आते हैं और जाते हैं।
जी, जी।
अभी जो लेटेस्ट है, देखिए एक इसमें स्विस कोर्ट की सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने जो इन्वेस्टिगेशन चालू किया वो 28 दिसंबर 2021 को चालू किया, two years before Hindenburg said anything. Hindenburg ने सॉरी जनवरी 23 को अपना वो जो है रिपोर्ट लाया, तो उसके पहले से चालू था।
जी। जी।
अब इन्होंने क्या किया कि जब स्विस कोर्ट का ऑर्डर आया तो यहाँ तो ये जानबूझ के उसको सप्रेस करेंगे। अगर आपको याद हो वो स्वीडन का मामला था बोफोर्स का, या अभी आप ये देखिए आ, क्या कहते हैं राफेल में फ्रांस के कोर्ट का ऑर्डर था, हाँ वेस्टलैंड में इटली के कोर्ट का ऑर्डर था हेलीकॉप्टर में।
राफेल वाला। जी, जी, जी।
तो अब क्या हो रहा है कि हिंदुस्तानी हमको लूट रहे हैं और बाहर की कोर्ट जो है उसका उसको बचा रहे हैं। आप समझ रहे हैं? हाँ, बार बार यही हो रहा है और हमारे लोग जो है उसको ढकने की कोशिश कर रहे हैं, जो यहाँ पर सेबी और सुप्रीम कोर्ट की कमेटी ने किया।
जी।
तो पहली बात की उन्होंने दो 2021 से ये इन्वेस्टिगेशन चालू किया। दूसरी बात है कि पहला जो 103 मिलियन जो इन्होंने, मतलब आप समझिए करीब हजार करोड़ जो इन्होंने फ्रीज किया अकाउंट, वो 18/5/22 को किया। उस समय हिंडनबर्ग आसपास कहीं भी नहीं था, मच बिफोर हिंडनबर्ग।
तो अभी जो ये रिपोर्ट आई तो इन लोगों ने, हिंडनबर्ग ने एक ट्वीट करके ये कहा कि देखिए भाई, ये स्विस कोर्ट की ये रिपोर्ट है, ये ऑर्डर है। मतलब कि देखिए this is a judicial process. हमने, हमारे एक रिश्तेदार हैं जो स्विट्जरलैंड में रहते हैं, तो इसमें कुछ एक्रोनिम्स और ये ऑर्डर था फ्रेंच में, उसको ट्रांसलेट करके गूगल ट्रांसलेट करके हिंदी में आजकल बड़ा एक्यूरेट होता है, इंग्लिश में आया। तो कुछ टर्म्स नहीं समझ में आए तो हमने उनसे पूछा कि भाई ये क्या है, तो उन्होंने कहा ये पब्लिक प्रोसिक्यूटर है, ये फेडरल प्रोसिक्यूटर है, ये कोर्ट हाई कोर्ट है, ये अपील में बैठती है। तो जैसे रेगुलर हियरिंग होती है, ऑपोजिट पार्टी को मौका दिया जाता है, वैसे ही ये हियरिंग हुई। पहला हजार करोड़ रुपया इनके पांच छह बार इनके अकाउंट डिफरेंट डिफरेंट जगह में फ्रीज हुए। और ये भी ऐसे है कि बाज नहीं आते, money laundering करते हैं, स्विट्जरलैंड में ले आते हैं, फिर पकड़ाते हैं। मतलब आप देखिए, स्विट्जरलैंड में एक कानून है कि अपने आपने अगर money laundering और कहीं भी बाहर में करी तो वो स्विट्जरलैंड में ऑफेंस है और वो पैसा स्विट्जरलैंड में आया। मान ले हमने बरमूडा में किया, हाँ जो जो इन्होंने किया, बरमूडा में money laundering करी, तो इनकी जो फ्रंट कंपनी थी, तो ये किसी का नाम आइडेंटिफाई नहीं करते हैं जिसका ये फायदा उठा रहे हैं।
अच्छा। जी।
जबकि वो एक इंग्लिश में कहावत है कि he walks like a duck, crows like a duck, तो it must be a duck. तो वही हाल है यहाँ पे कि जब वो सेबी का नाम लेते हैं, सुप्रीम कोर्ट कमेटी का नाम लेते हैं, ये दो बाई नेम लिया हुआ है। हिंडनबर्ग को उन्होंने एक इनिशियल से आइडेंटिफाई किया है, फाइनेंशियल टाइम्स का इन्होंने नाम लिया है। तो क्या कहीं किसी अंधे को भी, क्या ये लोग हम लोगों को इतना बेवकूफ समझते हैं कि हम अगर, ये देखिए मेरे पास उसका पूरा वो है ऑर्डर, इतने में है, दस पेज में, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये दस पेज का ऑर्डर है।
जी, जी।
आप देखिए ये ऑर्डर, सॉरी, ये ऑर्डर जितना है ये हजारों पेज सेबी का और सुप्रीम कोर्ट की कमेटी से जो इसने दस पेज में कहा है उन लोगों ने वो कह नहीं पाए। और आपकी उसकी मैं मूल मूल बात, बातें आपको बताऊंगा कि इन्होंने क्या कहा है।
जी, जी, जी।
तो और इनके लॉ कितने हमें प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अरे हमें तो इसको पढ़ने के बाद इतनी शर्म आई कि what has happened to our institution. बाहर वाला आपसे ज्यादा आपके कानून को जानता है। एक जगह वो कहता है, मैं आपको पढ़ूंगा, बड़ा मजा आएगा, I hope I can ready, कि उनका मूल ये कहना है कि ये money laundering कैसे हुई और ओवर वैल्यूएशन क्या हुआ कि, हाँ ये देखिए मिल गया।
ji, ji, ji.
Such action could have made, uh, made it possible to avoid it being apparent that the promoters of the various listed companies in the group actually hold more than 75% of the shares in the said companies.
Oh!
Contravening Contravening rules of Indian securities law.
ओहो, ये बोल रहे हैं, ये पता है सेबी के रूप।
उनको जी जी, इनके पढ़ रहा हूं सर, मैं इनके ऑर्डर से पढ़ रहा हूं। हिंदुस्तान में किसी को कुछ नहीं पढ़ना है, खाली आके कह देना है कि निर्दोष है, ये वो लिखते हैं। दीज एक्ट्स, अब आगे सुनिए, would facilitate price manipulation and acts of obstruction of profits made and would also harm investors who see the rise in the shares of H Group as a financial opportunity on the basis of false information available to them. अब आप इस बात को देखिए, वो क्या कह रहे हैं, एक नटशेल में कह रहे हैं कि ये 75% ये मनी, देखिए पहले अब थोड़ा सा डाइवर्ट कर लें कि इस केस से मैं लिंक कर दूं। पहले तो मैंने बताया हिंडनबर्ग क्या है, अब मैं आपको बताता हूं adani का बिजनेस मॉडल क्या है और कैसे वो इतने सारे एसेट्स को हड़प ले रहा है। उनका बिजनेस मॉडल है कि पावर प्लांट हो या कोई पोर्ट का ये हो, तो उसकी जो मशीनरी इंपोर्ट होती है या कोयला इंपोर्ट होता है, तो अगर उसका दाम एक्स है तो उसको टू एक्स एग्जाम्पल करें कि वो करके आधा पैसा आपने बाहर रख लिया जितना था और आधा आपने India में, लेकिन India में आपने कॉस्ट दिखाई टू एक्स, तो टू एक्स के ऊपर आपकी पावर टैरिफ हुई।
जी जी
तो एक तरफ तो अगर मान ले आपने हजार करोड़ का ओवर इनवॉइसिंग किया तो वो हजार करोड़ तो आपके जेबे में शुरू में ही चला गया, और ये जो हजार करोड़ ज्यादा दिखाया इसका आपको छोटे-छोटे करके इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ को अगर आपने 20 पैसे से बढ़ा दिया तो जो इनका लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट है, अगर एक पैसे की गलती हो जाए और हजार मेगावाट का है और 25 साल का है तो 250 करोड़ रुपए का अंतर पड़ता है।
जी जी
तो आपने हायर कॉस्ट करके यहां से भी पैसा खींच लिया। अब ये जो बाहर पैसा रखा है उसको आपने money laundering यहां वहां टहलाते हुए 10 कंपनी, 15 कंपनी, 5-10 देश की इसको कोई ट्रेस नहीं कर पाए, और फिर आपने India में लगा के अपने शेयर का भाव जो एक्स होना चाहिए आपने इसको ट्वेंटी एक्स कर दिया। उसके ऊपर आपने लोन लिया और 5-6 कंपनी बनाई, कंपनी पर कंपनी, और उससे जो है आपने जो भी एसेट चाहे, क्या खरीदना है बोलो, मेरे पास तो पैसा है, मेरे पास इतनी बड़ी सिक्योरिटी है। तो ये उनका गेम था। उस गेम में ये सोचे कि स्विट्जरलैंड तो भाई बैंकिंग हेवन है, हम जो कर लें, तो इन्होंने वहां पे पैसा लगाया। अब ये मैनिपुलेशन कैसा होता है? स्टॉक मार्केट में बड़ा स्ट्रिक्ट रूल है कि कोई भी प्रमोटर 75% से ज्यादा शेयर नहीं रख सकता है।
क्योंकि पब्लिक फ्लोट 25 परसेंट नहीं होगा तो कोई भी आदमी स्टॉक मार्केट में शेयर को कॉर्नर कर लेगा और पंप एंड डंप वाला जो उसको है प्राइस बढ़ा देगा। ये आज से नहीं, ये जब जितना पुराना स्टॉक मार्केट है उसके पहले जो ट्यूलिप वाला है उसमें यही खेला होता था। तो ये जो कह रहे हैं कि जो हमारे इन्वेस्टर जो ये आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि 75 परसेंट, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि this report is more valuable than the SEBI report. तो ये 75 परसेंट, और मेरे पास डेटा है, 75 परसेंट तो ये वहां से अपना सब्सक्राइब कर लेते हैं कंपनी में, 19-20 परसेंट ये बाहर से ये जो हवाला और ओवर इनवॉइसिंग का पैसा है उसको लाके इन्वेस्ट करके, तो आप समझिए ये दोनों मिला लीजिए तो 92-93 परसेंट हो गया। 2-3 परसेंट जो है ये हमारे जो मुर्गा बनने वाले इंस्टीट्यूशन है, जैसे L I C, S B I, हाँ हाँ हाँ, जी आई सी, इनको ये कह देते हैं कि तू भी रख ले।
जी। L I C.
और मुश्किल से जो पब्लिक फ्लोट है वो तीन से चार से पांच परसेंट होता है, और उसमें भी ब्रेकअप होता है कि हाई नेटवर्थ वाले वन और टू परसेंट और बाकी सब। आप नहीं मानेंगे आनंद जी, कोई म्यूचुअल फंड अपने रेपुटेशन वाला या जो इन्वेस्टर है India में वो adani की कंपनी में पैसा नहीं लगाता है। तो ये इनका गेम है। तो मेन इनका है कि मेरे शेयर का भाव बहुत ऊंचा रहे, आप समझ रहे हैं। तो ये इनका बिजनेस मॉडल मैंने बताया, और इनका जो दूसरा है हमने आपको ये समझाया कि ये कैसे उस बिजनेस मॉडल में share manipulation and keeping it high is essential part. वो अगर शेयर का भाव दो, जैसे इनकी adani एंटरप्राइज है, तीन हजार रुपया इसका भाव होता है, एक रुपये जहां तक हमें याद है एक रुपये का शेयर, उसका भाव एक्चुअल अगर आप निकालें, और ये सुचेता दलाल के हस्बैंड जो है देवाशीष, उन्होंने अपने उसमें कहा, सबका कैलकुलेट करके दिखाया कि कैसे इनका पी रेशियो इतना हाई है, तो उसके हिसाब से इनका भाव तीन सौ चार सौ रुपये से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये इनकी जो वेल्थ है, he is ten times richer because of this stock manipulation, which helps him to get more and more money to invest. Cycle चलती है, जो पैसे की साइकिल चलती है।
जी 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 जी। अरुण भाई एक और चीज है, क्योंकि उस पर मैं, हम लोग तो यहाँ दर्शकों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, वो अपने हिसाब से देखें। दूसरा जो माधवी बुच जी सेबी वाला है, वो अभी तक दो चीजें हो रही हैं। कांग्रेस पार्टी उनके ऊपर बहुत डायरेक्ट आरोप लगा रही है, पवन खेड़ा जी नए नए वो लाते हैं और उस पर वो बिल्कुल साइलेंट है, वो बस कहते हैं मैंने तो सब दे दिया था, इनकम टैक्स से निकला था। तो भाई ये कौन कह रहा है इनकम टैक्स से नहीं निकला था? लेकिन दो चीज़ें ये हैं कि जो आरोप लगे हैं उस पर अभी तक कहीं से बिल्कुल कंप्लीट चुप्पी है, कोई कोई उस पर जवाब नहीं आया है। दूसरी बात, अगर वो ये कहती हैं कि गलत पवन खेड़ा कर रहे हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि पवन खेड़ा के ऊपर उनको तुरंत एक मुकदमा करना चाहिए, क्योंकि वो एक बड़ी संस्था की chosen by the by the prime minister of this country, उस पद पे पहुँचने के लिए उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की उस कमेटी से वो और अमित शाह जी ने उनको चूज किया है, वो वहाँ बैठी है। देश के सारा उनके ऊपर ज़िम्मेदारी है, इसको कैसे रख, वो क्यों नहीं बोल रही है? क्योंकि आरोप तो बिल्कुल साफ़ साफ़ लोग लोग कांग्रेस लगा रही है, वो कभी कहती है कि नहीं सब आरोप पीस मिल में आ रहे हैं, जब सब आ जाएँगे तब फिर मैं बताऊँगी। इसका क्या मतलब है?
नहीं देखिए, जब वो ज्वाइन करी थी तब उनका नेटवर्थ जो एक रिपोर्ट आई उनका जो है 80 करोड़ का था। अब 80 करोड़ का अगर आपका नेटवर्थ है तो आपसे ये उम्मीद करी जाएगी कि आप ये छोटे मोटे वो काम नहीं करेंगे। तो उनके देखिए, उनको दो तरह की क्लियरेंसेस मिली है, एक एक आपको विजिलेंस से क्लियरिंग से मिली है और दूसरा जो है एक और उनका होता है वहाँ से मिली है। अपॉइंटमेंट एसीसी में हुआ है। तो क्या इन लोगों ने जो एमसीए जो रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज में जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल था, क्या उसमें इन्होंने चेक नहीं किया कि इनकी यहाँ पर भी जो है अगोड़ा कंपनी है, ये कंपनी है, उससे इनकम होती है, और दो बार इनको क्लियरेंस मिली? या इन्होंने नहीं चेक चेक किया इनकम टैक्स रिटर्न से कि ये पैसे कहाँ कहाँ से आए और कैसे आ रहे हैं, और उस पर उन्होंने क्वेश्चन मार्क नहीं रेज किया कि भैया ये रेंटल इनकम है। लेकिन मैं इनके मेन फॉल्ट मैं आपको बताता हूं इनका क्या है, जो लोग समझा नहीं पा रहे हैं, लोगों को मालूम नहीं है, और ये इनके पास कोई डिफेंस नहीं है। और ये आईसीआईसीआई में पहले बैंक में थी, फिर ये सिक्योरिटीज में गई। 2008 में मार्च या अप्रैल में इनको सात आठ सात लाख स्टॉक ऑप्शन मिले। वो स्टॉक ऑप्शन की एक शर्त थी कि आप मिनिमम पांच साल काम करेंगे। ऐसा तो नहीं होगा आनंद जी कि मैं आज काम करना चालू किया, मुझको एक कॉन्ट्रैक्ट में मेरे पैकेज में हमको स्टॉक और ईसॉप मिले, और मैं ईसॉप भी समझा दूंगा जो उन लोगों को नहीं आता है क्या होता है। तो उसके बाद जो है मैं परसों छुट्टी पर चला जाऊं और चार साल में पांच साल और कहीं काम करूं और उसके बाद वापस आऊं और कहें कि अच्छा मैं मेरा छुट्टी का पीरियड खत्म हो गया, अब आप हमको ये ईसॉप दे दीजिए। तो कुछ ऐसा ही इन्होंने किया। इन्होंने क्या किया कि चार साल करीब काम, तीन चार साल का था, बारह में मैच्योर होने वाला, तो केवल तीन साल काम किया। और मई 2011 में कहा कि मैडम वो कोचर थी, वो भी कलाकार, ये भी कलाकार, दोनों कलाकार, और इन कलाकार के ऊपर कौन थे? कामत बैठे हुए थे। वो कहाँ गए? वो सुप्रीम कोर्ट कमेटी में बैठे। तो ये सबका मैं वो बताता हूँ क्या क्या कॉन्फ्लिक्ट ऑफ़ इंटरेस्ट है। तो इन्होंने मई में कहा कि मैं दो साल छुट्टी में जा रही हूँ अपने हस्बैंड को सिंगापुर ज्वाइन करने के लिए। In May she very well knew कि मैं एक कंपनी से इनका कांटेक्ट हो गया, ग्रेटर पैसिफिक फंड, उसकी ऑफ़िस बनाने ये सिंगापुर में जा रही थी। और उस ऑफ़िस में दुवाल के, उस कंपनी में दुवाल के लड़के भी काम करते थे। तो वहाँ पे जब ये गई तो सितंबर अक्टूबर में गई और ये पेपर में छपा कि शी इज़ ऑन लीव. अब जब ये छपा तो आईसीआईसीआई को पूछना चाहिए था या इनको कहना चाहिए था कि if you are working there then why should you not resign. आज हम अगर मान लें किसी पब्लिक संस्था में काम करें, आफ्टर ऑल आईसीआईसीआई कोई बनिया की दुकान नहीं है, it is regulated by RBI, सारे बैंकिंग नॉर्म्स अलाउ होते हैं, तो वो डायरेक्ट सुपरविजन है, तो आप वहाँ मनमानी नहीं कर सकते हैं। तो कि हम जिसको मन में आया दे दिए जिस तरह से, तो पहले तो ये अपना ये कॉन्ट्रैक्ट दिखाएँ, और वो छुट्टी दे के she never came back, और जो उनका स्टॉक ऑप्शन था वो उन्होंने in spite of working in another organisation, जो कि इनको एक साल और काम कर रहा था जो नहीं किया, ये घोटाला है। और उसके ऊपर इनको 60 करोड़ या 70 करोड़ का एक्स्ट्रा ईसॉप मिला जो उन्होंने तुरंत नहीं भुनाया। एक ईसॉप होता है कि एक सैलरी का पैकेज होता है कि मैं आज काम करना चालू किया तो मेरे कंपनी का अगर शेयर का भाव 200 रुपये है और अगर मैं पाँच साल इसको मेहनत करके कंपनी का भाव अगर हजार रुपये हो जाता है तो हमको आज के 200 रुपये के भाव पर पाँच साल के बाद ये शेयर हमें मिलेंगे, जिसको कि नॉर्मली तीन महीने, लेकिन ये कहते हैं कि हमको दस साल का पीरियड दिया गया, तो चलिए वो मान लेते हैं। लेकिन आपने अपना पाँच साल जो मैंडेटरी टर्म था आपने कंप्लीट नहीं किया, ये सबसे बड़ा घोटाला है। और इसमें चंदा कोचर और कामत साहब का कम है, लेकिन इन लोगों का उसके अंदर में हाथ है। उसके बाद ये जब चली जाती हैं तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का पब्लिक इशू आता है, वो शायद 500 या 600 रुपए में आता है। तो वो पब्लिक इशू जब ये मेंबर है तब अलाउ होता है। तो आप तो जानते हैं कि वो 4000 करोड़ का या कितने का इशू था, तो उसमें 40-50 करोड़ रुपया तो कुछ नहीं होता है। अगर आपका जल्दी से क्लियर हो जाए तो वो क्लियरेंस दे दी। दूसरा इन्होंने जो वो किया कि जब आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का बड़ा अच्छा बिजनेस चलने लगा, ब्रोकिंग में पैसा आने लगा, तो उसमें चार या पांच हजार करोड़ कैश आ गया। अब ये चाहते थे कि इसको हम डीलिस्ट करके फिर से अपने पास मर्ज कर लें। इसके अंदर में इन्होंने दो बार कानून बदले इन फेवर ऑफ आईसीआईसीआई।
आप म्यूट हैं, आप म्यूट हैं आनंद जी, आप म्यूट हैं
जी, इन फेवर ऑफ आईसीआईसीआई ये।
जी, इन फेवर ऑफ आईसीआईसीआई। और पूरे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की जो शेयर लिस्ट थी वो आईसीआईसीआई को लीक, लीक कर दी कि तुम कन्वासिंग करो कि तुम ये मर्जर के फेवर में वोट हो। ये अनियमितता जब उनको बताई गई तो she refuse to take action. तो by virtue of being an employee getting illegal stock option, ये अगर चार साल का अगर है तो चार साल करना चाहिए था ना, सबके लिए ये अप्लाई होता, हर आदमी छुट्टी लेके चला जाएगा, तो चार साल काम किया नहीं, तो वो इनका पक्का जो है, मतलब जो मैं कह रहा हूं कानूनन जो पकड़ाने वाला है वो है।
जी जी।
और दूसरा ये है कि इन्होंने जो तीन तरह के एग्जेम्पशन दिए और शेयर होल्डरों को उसका नुकसान हुआ, और जो इनके पास ईसॉप के शेयर्स बचे थे, जो अभी इन्होंने इनकम टैक्स में जो जो पवन खेड़ा ने कहा कि सिक्योरिटीज में इन्होंने 16-17 करोड़ ट्रेड किए हैं, अब हमें ये नहीं मालूम, ये हो सकता है, I am only speculating कि ये इन्होंने जो ईसॉप के जो शेयर्स मिले थे उसको हो सकता है इन्होंने बेचे हों, तो वो उसमें आ गया हो कि शेयर माने ट्रेडिंग या इनकम फ्रॉम शेयर्स में आ गया हो, ये हम नहीं कह सकते।
ठीक है, ठीक।
तो ये दो इनके बड़े ये जो हैं स्टिक करते हैं, अपार्ट फ्रॉम कि ये इन्होंने adani की कंपनी में जो पैसा लगाया था और उसको डिस्क्लोज नहीं किया by shifting that investment into her husband's name, though it was a jointly head.
यस,
ये तीन चार इनके वायलेशंस बहुत क्लियर है।
ठीक है जी। अरुण भाई, एक बहुत छोटे छोटे एक दो प्रश्न हैं, जो कि एक तो प्रश्न है कि ईसॉप केवल इनको मिला था कि और एम्प्लॉइज को भी मिला था, नंबर एक। नंबर दो, नहीं मैं नंबर दो एक साथ में कर लूं, बाकी एम्प्लॉइज ने भी क्या दस साल के बाद उस ऑप्शन को एक्सरसाइज किया या she is the only one, या बाकी लोगों का तीन ही महीने में हो गया, इस पे कुछ अगर जानकारी हो तो।
नहीं, ये जानकारी नहीं है। देखिए, बाकी लोग जो ईसॉप लेते हैं ना तो वो लंबा रहते हैं, तो 90% लोग और लोगों को भी मिलता है। अब ये नहीं मालूम है कि ये जब ज्वाइन करी तो उसके सैलरी पैकेज में ये टर्म्स एंड कंडीशन जनरली होता क्या है कि वो निकाल के रखते हैं, लेकिन ये सबको 10 साल नहीं मिलता है, ये इनके ही लिए।
ठीक है, ठीक है,
और इस पर आईसीआईसीआई, आरबीआई और सेबी, ये तीनों को, चूंकि it involves madam Buch, they should be transparent and they should produce the documents, because ये डॉक्यूमेंट जो है, ये डॉक्यूमेंट में हेरा फेरी में कनाइवेंस है।
उनकी भी कॉन्स्पिरेसी है, उन पर भी सवालिया निशान हैं, तो इन लोगों को वो डॉक्यूमेंट्स पब्लिक डोमेन में डालना चाहिए कि भाई ये टर्म्स एंड कंडीशन थे, ये ऐसे थे, क्यों नहीं कंप्लीट किया। तो ये जो साइलेंस है ना, ये साइलेंस ऑफ कॉन्स्पिरेसी है, सब दोषी लोगों की सब।
जी जी जी, मैं एक चीज आपसे ही पूछ सकता हूँ क्योंकि एक थोड़ा आसानी ये रहती है, मैं जब वकील से बात करता हूँ तो थोड़ा उनको भी आसानी रहती है, क्योंकि बाकी कोई आदमी अगर मुंह खोलेगा तो उसको तो मालूम नहीं क्या हो जाएगा, कहाँ कहाँ कोर्ट से कितने कितने आ जाएं। तो थोड़ा एक, एक मुझे ऐसा लगता है कि आप एक चीज कल अजीब सी हुई, देश का एक हिंदी यूट्यूब चैनल है, अपने को सबसे बड़ा कहता है, मेरे Lucknow का है, मेरे मतलब मेरा जानने वाले लोग हैं। I was taken aback, मुझे अजीब सा धक्का लगा जब वो चैनल खुलेआम ना केवल adani जी के गुण गाने लगा, उसने बताया कि adani जी कितने देशभक्त हैं, adani जी ही की वजह से इस देश का नाम रोशन हो रहा है, दुनिया उनको देख रही है। और इस कहते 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 वो बाकी सब चीजें तो ठीक थी, क्योंकि विजय मलाया और नटवर लाल भी इस माल्या और विजय नटवर लाल भी इस देश के हैं, तो क्या हम उस पर वो करें, खैर वो उनके उनका वो है। उन्होंने जो सबसे अजीब सी बात कही, उन्होंने दो चीजें जो मुझे लगी, एक तो उन्होंने कहा कि इस देश में कुछ लोगों ने साजिश करके, वो और हम सब लोग उसमें इंक्लूडेड हैं, आप अगर ये बोल रहे हैं और मैं अगर ये इंटरव्यू कर रहा हूं, कि इस देश के बहुत से चैनल विदेशी ताकतों के साजिश के रूप में adani को टारगेट करते हैं, लेकिन टारगेट निशाना भारत है, बहाना अडानी adani है, इस तरह की बातें कही हैं। आ, मुझे थोड़ा अफसोस हुआ और मैं जरा ये समझना चाह रहा हूं कि आ, ये ये एकदम से वो वो अभी तक तो वो थे, वो बोलते नहीं थे adani पे, वो अलग बात है, लेकिन he passed on very वैसे कमेंट्स। तो जरा मैं आपसे समझना चाह रहा हूं, आपको भी ये समझ में आया कि क्यों हो रहा है, एकदम से एक आदमी ओवरनाइट क्यों बोल रहा है?
देखिए, अभी तक तो इन लोगों का पूरा कब्जा था जो मेन लाइन चैनल है, जो टीवी के चैनल्स हैं।
टीवी
आज जब हमने देखा तो हमें ये लगा कि अब ये जो हम लोगों का जो सोशल प्लेटफॉर्म, ओटीटी प्लेटफॉर्म ये जो है, इसमें भी अब adani जी का दखल आ गया। उनके पास एक बहुत बढ़िया एनालिस्ट है जो आते हैं बार बार, राजीव रंजन करके, उनको वो वो adani वगैरह वो समझते हैं। आज तक हमने एक प्रोग्राम इतने बड़े इसमें जो है उनका नहीं देखा। और सबसे अफसोस की बात यह है कि आप इसको ये दिखा रहे हैं कि ये हिंडनबर्ग का वो है कि खोजी है, ये हिंडनबर्ग का नहीं है।
जी
ये कभी नहीं आपने कहा कि ये मामला जो है स्विस कोर्ट में कोर्ट की प्रोसीडिंग्स है, जहां की वो अगर वो इसको रेफर कर देते, जहां की वो इंडियन इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट कर रहे हैं, और वहां पर एक और बात है, उसमें लिखा है कि जिसकी इंजरी होती है वो क्यों फ्रीज किया गया, क्योंकि यह तो पैसा हम लोगों का है, ओवर इनवॉइसिंग से, money laundering से गया।
जी।
तो this injury, this money has to come back to us, ये उनके कानून में, लेकिन हमारे वाले क्लेम नहीं करेंगे।
बस।
तो और उसके बाद आप, हमने देखा उसको, वो टाइम्स में उनका दिखा रहे हैं। अरे टाइम्स में तो ईडी अमीन ने भी फ्रंट पेज पर वो किया था, उस टाइम्स के आर्टिकल में साफ साफ लिखा हुआ है कि his prospering due to his closeness to the political power, Modi ji का नाम है उसमें। उन्होंने ये भी लिखा है कि ये सारे एसेट्स को कॉर्नर कर रहे हैं और डिस्पैरिटी बढ़ रही है। तो वो डिटेल में तो आप जाते नहीं हैं और आप टाइम्स को इंडिया टुडे से कंपेयर कर देते हैं। तो इस मामले में जो जो है वो कंपैरिजन भी गलत।
जी।
तो सेलेक्टिव फैक्ट्स को आप अगर करेंगे तो फिर आप में और आम जो चैनल है गोदी मीडिया में क्या अंतर रह गया? हमें तो इतना अफसोस हुआ कि भाई आज के तारीख में अगर ऐसे होने लगा, और ऐसा भी नहीं है कि आप इग्नोरेंट हैं, मैं आपको गारंटी कर सकता हूं कि it was not due to ignorance या ओमिशन। अगर एक फोन कॉल करके वो राजीव रंजन से पूछते तो वो बताते कि ये जो है पूरा खुलासा स्विस कोर्ट का है, इससे adani का एक धेला लेना नहीं है। तो ये अब ये जो आ गई है तो अब आप भी बच के रहिएगा, वो देखिएगा उसको, वो देखिए they have money.
जी जी। जी जी। नहीं, मैं <laughs> अरुण भाई अपने होशो हवास में तो ये नहीं होगा, अब नहीं रहेंगे और नहीं रहेंगे तब तक नहीं रहेगा, इतना विश्वास होना चाहिए।
मैं मैं मजाक कर रहा हूँ अरुण जी,
नहीं नहीं, मैं अरुण भाई मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आए मुझे एक चीज जो वो जिस तरह के इमोशनल स्क्रिप्ट पढ़ रहे थे कि भाई शेयर मार्केट में लोगों ने अपने पेंशन के पैसे लगाए थे और साजिश हुई, वो adani में पैसा डूब गया, उनकी लड़की की शादी बाकी थी, उनकी सोसाइटी में कोई का मतलब ये, अरे भाई अगर आप स्पेकुलेटिव हैं तो पैसा डूब सकता है, पहली बात। दूसरी बात, पेंशन मतलब पेंशन का किसी ने पैसे लगाए कि कौन से पैसे लगाए, how does it matter. मतलब ये जो बचकाना एक, एक स्क्रिप्टिंग करके कर रहे थे, मुझे भी बहुत अफसोस हुआ।
नहीं नहीं नहीं, ये सुनिए, ये इमोशनल बात है। एक फैक्ट है कि stock market is at an all time high. हमें तो अभी तक एक नौसिखिया भी नहीं मिला कि जो शेयर मार्केट में पैसा खोया। When the Tide rises तो हर बोट ऊपर पर चलती है, तो जिसने भी पैसा लगाया उसने कमाया। और इनको कहां से पूरे इनके हाउसिंग सोसाइटी में केवल चुन चुन के ऐसे लोग मिले जिन्होंने जो है पैसा खाली adani में लगाया हुआ था और उस और उसमें भी नहीं खोया।
केवल adani में लगा, में लगा
Temporarily there was a setback, but after that when उनको जब पता चल गया कि सेबी कुछ नहीं करेगी, सुप्रीम कोर्ट ठेंगा करेगी, तो उन्होंने जो है जीएसक्यू करके एक जैन की फर्म है अमेरिका से, वहां से एक बिलियन डॉलर छोंक दिया।
ji
अब चलो, अब तुम कहते हो तो वो उससे जो है उनके शेयर्स जहां थे वो फिर लेकिन मैनिपुलेशन is still there, ये मैं कहना।
जी फिर स्टेबल स्टेबल जी। और अरुण, हाँ, अरुण भाई मैं समाप्त करूँगा और मैं सिर्फ अपने पिता को एक बार याद करता हूँ। जब तक मेरे पिताजी वो हालाँकि वो एमएससी एजी 1940 में किए थे, लेकिन उनके हिसाब से स्टॉक मार्केट जुआ था और वो जब तब तक जिंदा रहे तब तक वो कार हम लोगों को लोन, वो कहना कर्जा खरीद के, ये कर्जा लेके काहे कार खरीद रहा है, पैसा होगा तो खरीद लेना, नहीं तो पुरानी से चलो क्या दिक्कत। तो शायद वो ओल्ड स्कूल कई मामलों में ठीक था। हिंदुस्तान में जब भी हमने देखा है कि मंदी आई है वो आई है, तो घर के जो हमारे वो थे जो अब नहीं है, जो घर की सेविंग्स थी वो थी, उसने इस देश को बहुत बचाया भी है। जो रस्टिक विजडम कह लीजिए या पुरानी विजडम थी।
हम्म, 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 हम्म।
अब, अब मैं भी स्टॉक मार्केट में हूँ, एक मैं भी उससे पैसा कमाता हूँ, ये तो मैं डिस्क्लोजर के साथ कह रहा हूँ। लेकिन adani का शेयर मैंने आज तक इसलिए नहीं खरीदा, मुझे लगता है कि कुछ देश एंटी नेशनल लोग हैं, इनका शेयर खरीदना भी मैं उसको और <laughs> वो कर रहा हूँ, मैं पब्लिकली इस बात को कर रहा हूँ। I have never, I have never bought adani share because मुझे लगता है इट इज अच्छा लगा।
आप तो आप तो अडानी, आप तो adani के नहीं खरीदे। हमारे पिताजी जो है, हमें कोई चाइना का माल, हम बिहार में रहते थे, बॉर्डर बहुत पास था, तो कभी भी वो सब पेन वगैरह आती थी बड़ी अच्छी, तो कभी भी चाइना का माल, you so much of a patriot, नहीं खरीदते थे, खरीदने देते थे। शेयर बाजार के बारे में सुने तो एक दिन कह दिया कि ये जो है आदमी को निकम्मा बना देती है, लेकिन जब उन्होंने देखा कि मैं उसमें बहुत फाइनेंशियल का वो निकालता हूं, तब बड़े खुश होते थे कि हाँ ये जो है ये घोटाले उटाले में।
हाँ, हाँ,
और दूसरी सीख दी कि तुमको पैसे की कमी हो हमसे मांग लेना, कभी भी एक पैसे की गलत काम नहीं करना। तो वो पुराने, अच्छा एक बात और मजेदार बताऊं, मैं अपने हिसाब से सोचता था ये मल्टीनेशनल पेट्रियट बनते थे, जैसे ये हैं हमारे रामदेव चढ़ाए लोगों को, तो ये मल्टीनेशनल बड़े गड़बड़ हैं, तो मैं इनका शेयर जो है 20 साल तक नहीं खरीदा।
मैं जी।
एक शेयर मोहनदास भाई हमारे दोस्त थे, तो जिस कंपनी में काम करते थे, पॉन्ड्स का शेयर दिला दिए, उससे मैंने हिंदुस्तान लीवर को दौड़ा लिया और 70 करोड़ उनको वो कम दाम में शेयर ले रहे थे, और जो उनके वो उस समय एमडी थे दादी सेठ, वो हमसे आके मिले, मैं पीछे नहीं हटा, और उनको 70 करोड़ रुपए और इन्वेस्ट कराए।
हाँ।
लेकिन बाद में मैंने रियलाइज किया कि multinationals are more professional, more honest, and that is why the shares quote at a higher price. लेकिन तब तक हमारा नुकसान हो चुका था। तो ये सब चीजें आदमी पेट्रियट होना भी एक लेवल के बाद बहुत वो अच्छा नहीं।
जी, जी। जी। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद अरुण भाई, thank you so much for joining.
एक, एक बात और, एक, एक, हाँ, एक लास्ट बात, ये माधुरी, माधुरी बुच का जो इन्वेस्टमेंट अभी लास्ट में खुलासा किया है, जो चाइना में है, ये उन्होंने डिस्क्लोज किया कि नहीं, और उसके बावजूद इनका अपॉइंटमेंट हुआ कि नहीं, विजिलेंस क्लियरेंस मिला कि नहीं, ये भी एक मामला है।
जी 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 जरूर, नहीं, नहीं, जरूर जरूर जी।
जी
अरुण भाई, मैं एक दिन आपको और तकलीफ दूँगा। Only we will be doing only on the SEBI chairperson Madhabi Buch के बाकी बात, क्योंकि वो बहुत सी चीजें हैं, तो उसको बिट एंड पीसेस की जगह एक will do a separate show on that only.
जी जी
बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much for joining आप and sparing time.
आपका।
Thank you, thank you.